राजकाज पोर्टल के इस ट्रेनिंग वीडियो सेशन में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक है डिजिटल सिग्नेचर। अर्थात हम राजकाज पोर्टल के ई फाइल मॉड्यूल से जब हम आ, किसी प्रपत्र या लेटर पर आ, हम डिजिटल सिग्नेचर करना चाहते हैं तो वो किस प्रकार से उसमें डिजिटल सिग्नेचर ऐड होगा और उसमें क्या क्या सावधानियाँ रखनी है ताकि आपका डिजिटल सिग्नेचर सही जगह पर आए और डिजिटल सिग्नेचर को इंसर्ट करने से पहले और क्या क्या सावधानियाँ रखनी है वो भी हम इस वीडियो में बात करेंगे।
मोहर से कुल मिला डिजिटल।
कि आपके कार्यालय मोहर से जो भी डॉक्यूमेंट आप बनाते हैं, लेटर बनाते हैं, अब यहाँ पर ड्राफ्ट ड्राफ्ट किसको बोलेंगे? ड्राफ्ट का मतलब ड्राफ्टिंग, यानी कि आपके कार्यालय आपके कार्यालय से जो ड्राफ्टिंग आपने बनाई है उस पर जो है उच्चाधिकारी के यानी कि हमारे कार्यालय अधीक्षक के साइन होते हैं, तो पहले वो साइन जो है ऑफलाइन होते थे, अब हमें डिजिटल सिग्नेचर से करने हैं। तो डिजिटल सिग्नेचर की सहायता से अब हमें वो जो है ई फाइल के माध्यम से डिजिटल सिग्नेचर हमें उसमें इंसर्ट करने हैं। लेकिन डिजिटल सिग्नेचर एक बहुत ही छोटा सा टास्क है। ई फाइल में डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है और डिजिटल सिग्नेचर जो है आधार बेस्ड डिजिटल सिग्नेचर हो जाते हैं। लेकिन डिजिटल सिग्नेचर जितना छोटा सा काम है उतना ही एक बहुत महत्वपूर्ण जिम्मेदारी भी है। क्यों? आइए देखते हैं बिंदुवार। देखिए, पहला बिंदु है कि लेटर या ड्राफ्ट, यानी कि जो भी आपने ड्राफ्ट बनाया है, यानी कि जो भी आपने ड्राफ्टिंग की है, आप उसको एम एस वर्ड में बनाएंगे या किसी भी आप टेक्स्ट एडिटर में बनाएंगे तो आपको वो टेक्स्ट एडिटर ही आपको अपलोड करना है। यानी कि आपको कुल मिला के हम नॉर्मल सी एम एस वर्ड में बनाते हैं तो आपको एम एस वर्ड की फाइल ही ई फाइल में अपलोड करना है। क्या कहना चाह रहा हूँ मैं कि देखिए, अपलोड होने में तो वहाँ पर पीडीएफ फाइल भी अपलोड हो जाती है, ठीक है, लेकिन जब आप पीडीएफ फाइल को अपलोड करते हैं और एक आप डायरेक्टली एम एस वर्ड की फाइल को अपलोड करते हैं तो दोनों में अंतर आएगा। दोनों में अंतर ये आएगा, अगर आप एम एस वर्ड की फाइल से किसी ड्राफ्ट को अटैच करेंगे और उस पर डिजिटल सिग्नेचर इंसर्ट करवाएंगे तो वहाँ पर आपको जो है राजकाज रेफरेंस नंबर आपके उस लेटर पर इंसर्ट होकर आएगा, ठीक है। एक लेटर हमने जो है पीडीएफ की सहायता से इंसर्ट कर दिया था, तो उस पीडीएफ की सहायता से इंसर्ट किए हुए लेटर पर डिजिटल सिग्नेचर भी इंसर्ट हो गए, बारकोड भी इंसर्ट हो गया, लेकिन राजकाज का जो रेफरेंस नंबर है वो रेफरेंस नंबर इस पर इंसर्ट नहीं हो पाया। तो जो हमारा पहला बिंदु है कि ड्राफ्ट या लेटर जो भी आपने ड्राफ्टिंग की है उसको आप एम एस वर्ड वाली जो फाइल है उसी फाइल को आपको ई फाइल में अपलोड करना है और फिर डिजिटल सिग्नेचर करना है, ठीक है। ये इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे पीडीएफ भी अपलोड हो जाती है, तो आपको पीडीएफ अपलोड नहीं करनी है, आपको उसका डीओसीएक्स जो फॉर्मेट होता है, डीओसीएक्स जो फाइल होती है वही आपको अपलोड करनी है। क्यों? क्योंकि उससे राजकाज का रेफरेंस नंबर उस पर इंसर्ट किया जा सकता है, ठीक है। दूसरा बिंदु है वर्ड डॉक्यूमेंट में फुटर नहीं रखना। देखिए, वर्तमान में जो हम, आ, हम जो एम एस वर्ड में जो फाइल तैयार करते हैं तो उसमें हम पेज के नीचे यानी कि पेज के फुटर में, पेज के फुटर में जो है मैं आपको बताऊं, पेज के फुटर में हम जो है हमारे कार्यालय का पता, ईमेल आईडी वगैरह लिख देते हैं, ठीक है। एक लेटर हमने जो है पेज के फुटर के साथ डिजिटल सिग्नेचर इंसर्ट किए थे, तो आप देखिए कि उसमें पेज का फुटर का जो टेक्स्ट लिखा हुआ है और जो डिजिटल सिग्नेचर है वो आपस में दोनों में मिक्सअप हो गए हैं। इससे क्या हो रहा है कि जो डिजिटल सिग्नेचर की पेज की जो सुंदरता है वो बिगड़ गई है। उसका कारण क्या है, ये जो डिजिटल सिग्नेचर है ये बाय डिफॉल्ट पेज के फुटर में ही इंसर्ट किया जा रहा है, ठीक है। तो हमने पहले से एक फुटर लगा रखा है, फिर डिजिटल सिग्नेचर भी उसी फुटर में जाके इंसर्ट हो जाता है, तो दोनों की सूचनाएं जो है आपस में मिक्स हो जाती हैं और जो फिर वो जो पेज की सुंदरता है वो पेज की सुंदरता को खराब कर देता है। तो आप क्या करें, आप सभी प्रकार के फुटर जो हैं वो हटा दें, जैसा कि हमने आगे वाले लेटर्स में किया। हमने यहाँ पे जो फुटर लगा रखा था पहले, आप ये देख रहे हैं ये फुटर, ये फुटर हमने हटा दिया और उसके बाद जो डिजिटल सिग्नेचर इंसर्ट हुए हैं वो देखिए कितने सुंदर डिजिटल सिग्नेचर इंसर्ट हुए हैं। डिजिटल सिग्नेचर के साथ तीन सूचनाएं इंसर्ट हो रही हैं, डिजिटल सिग्नेचर, राजकाज का रेफरेंस नंबर और एक क्यूआर कोड, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें जो है पेज के फुटर में ही जाके इंसर्ट होती हैं। तो आप पहले से ही कोई अपने फुटर लगा रखा है तो वो फुटर आप हटा दें, ठीक है। उसके बाद ही डिजिटल सिग्नेचर के लिए एम एस वर्ड की फाइल को आप उस राजकाज के ई फाइल में अपलोड करें। अगला बिंदु आपको ये ध्यान रखना है कि जो डॉक्यूमेंट आपने बनाया है, ठीक है, उसको आपको जब आप सेव करेंगे तो उसका एक मीनिंगफुल नाम होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने उसको document one, letter one, letter two इस नाम से सेव कर दिया और आपने राजकाज के पोर्टल पे उसको अपलोड कर दिया। उसका कारण क्या है कि जब हम इसको अपलोड करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर आ, उसका डॉक्यूमेंट का टाइटल हमसे नहीं पूछा जाता। डॉक्यूमेंट का टाइटल हमारे एम एस वर्ड के फाइल का जो नाम है उसी को ही बना दिया जाता है, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ कि आपको करना क्या है कि जैसे मान लीजिए हमने ये वर्ड की ड्राफ्टिंग तैयार कर ली है, ठीक है, इस पर हम डिजिटल सिग्नेचर करवाने वाले हैं। तो जब आपको इसको फाइल को सेव करेंगे तो उस टाइम जो ये विंडो ओपन होती है, आपकी सेव जो विंडो ओपन होती है, यहाँ पर आपको एक मीनिंगफुल यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि जो लेटर का विषय है, लेटर के विषय को ही आप उस फाइल को नाम को रख दीजिए, ठीक है, फाइल का नाम उसी विषय से सेव कर दीजिए। तो उस सब जब हम इसको अटैच कर देंगे, जब इस पर डिजिटल सिग्नेचर हो जाएंगे तो ये आपकी उस फाइल में जो है सेट हो जाएगा। तो जब हम इसको देखेंगे फ्यूचर में, जब राज e फाइल के अंदर जब इस ड्राफ्ट को देखेंगे तो वहाँ पर यही नाम आपको वहाँ शो होगा, ठीक है। तो इसको आपको मीनिंगफुल यानी कि सब्जेक्ट से ही इसको सेव कर दें फाइल को, क्योंकि वहाँ पर अलग से ड्राफ्ट का टाइटल लिखने की सुविधा नहीं है। तो आपको ड्राफ्ट देखना है, अगर बाद में फर्दर किसी आपको देखना पड़े तो उसके लिए फिर आपको वहाँ पर डॉक्यूमेंट वन दिखाई देगा। आप डॉक्यूमेंट वन या आ, कोई भी ऐसा नाम ना दें जो समझ में ना आए। आप उसके लिए ऐसा करें कि जो आपका विषय है उस विषय को ही आप जो है आपके इसकी एम एस वर्ड की फाइल को नाम दे दें और उसके बाद उसको अपलोड करें, ठीक है।
उसके बाद आपको क्या ध्यान रखना है कि एम एस वर्ड के डॉक्यूमेंट में एक ही ड्राफ्ट होना चाहिए। जी हाँ, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि वर्तमान में हम क्या करते हैं कि जितने भी हमारे ऑफिस से लेटर निकलते हैं उसकी हमने एक वर्ड फाइल बना रखी होती है और एक ही वर्ड फाइल में हम नीचे के ओर जो है उसमें अलग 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 ड्राफ्टिंग तैयार करते जाते हैं। ठीक है, ठीक है, तो आपको ऐसा नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि अब यहाँ पर हम डिजिटल सिग्नेचर करने जा रहे हैं और एम एस वर्ड की फाइल हमें उसमें इंसर्ट करनी है। तो एम एस वर्ड की फाइल में अगर पहले से ही 20-25 लेटर हमने पहले बना रखे हैं या 100 लेटर्स हमने उसमें बना रखे हैं और हम उसी एम एस वर्ड की फाइल को जो है ई फाइल में अपलोड कर देंगे तो क्या होगा, जो पहले से बने हुए जो हैं उसमें भी एक डिजिटल सिग्नेचर इंसर्ट हो जाएगा और वो फिर हमारे वो फाइल हमारे किसी काम की नहीं रहेगी। वो फाइल हम किसी फिर बाद में भी कभी संदर्भ में काम लेना पड़ा तो फिर वो हमें कहीं काम की नहीं रहेगी। या हमें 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 वो रिपोर्ट या वो संदर्भित पत्र, वो संदर्भ के स, उसमें जो हमने जो पत्र तैयार किया उसे हम अब आगे उच्चाधिकारी उच्चाधिकारी को भेजना चाहते हैं तो वो नहीं भेज पाएंगे क्योंकि उसमें तो 100 पेज थे, 100 पेज में अलग अलग ड्राफ्टिंग हो रही थी, अलग अलग विषयों से संबंधित ड्राफ्टिंग थी, उस उनमें सभी में जो है वो डिजिटल सिग्नेचर इंसर्ट हो गया है तो वो किसी काम का नहीं है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, हर बार एक नए वर्ड डॉक्यूमेंट में आपको अपनी ड्राफ्टिंग तैयार करनी है। जैसे ये यहाँ देखिए, इस, इस, इस फाइल में केवल एक ही पेज है। अब ऐसा नहीं है कि आपको एक ही पेज रखना है, एक विषय से संबंधित होना चाहिए। ठीक है, मान लीजिए लेटर 3-4 पेज का होता तो लेकिन वो किसी एक ही विषय का विषय से संबंधित होना चाहिए था। ठीक है, एक विषय का एक लेटर और एक फाइल में एक विषय का एक लेटर, बस। उसके पश्चात आप इसको अपने ई फाइल पे अपलोड कर दीजिए और डिजिटल सिग्नेचर करिए। अगली बात आपको जो ध्यान में रखनी है वो है कि किसी भी ड्राफ्ट पर अगर डिजिटल सिग्नेचर इंसर्ट हो जाते हैं तो उसे डिलीट नहीं किया जा सकता। अब ये बात मैं आपसे क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि देखिए डिजिटल सिग्नेचर किस कहाँ पे होगा, किसी न किसी फाइल में होगा। अब मान लीजिए आपको स्थापना की फाइल से कोई डिजिटल सिग्नेचर करना था, लेकिन आपने गलती से लेखा की फाइल में उसको अपलोड कर दिया, डिजिटल सिग्नेचर तो इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि लेखा की फाइल में भी सेम वही ऑपरेशंस हो सकते हैं जो आपकी स्थापना की फाइल में हो सकते हैं। लेकिन अब इसका फर्क क्या पड़ेगा, जब एक बार डिजिटल सिग्नेचर किसी ड्राफ्ट में इंसर्ट हो गया तो उस फाइल को ना तो डिलीट कर सकते, ना ही किसी दूसरी फाइलों में मूवमेंट कर सकते। यानी कि आपका लेखा का लेटर स्थापना वाली फाइल में चिपक गया, अब कहने का मतलब वहां पे इंसर्ट हो गया, अब आप उसको डिलीट नहीं कर सकते, वहां से मूव नहीं कर सकते। तो आप ध्यान रखें कि पहले तो आप आराम से अपनी ई फाइल को खोलें जिससे आपको जिससे रिलेटेड है, ठीक है, स्थापना का लेटर है तो स्थापना वाली फाइल खोल लें, लेखा का लेटर है तो लेखा वाली फाइल खोल लें, या किसी अन्य प्रोजेक्ट का लेटर है तो उस संबंधित प्रोजेक्ट को आप ओपन कर लें, है ना, प्रोजेक्ट वाली फाइल को ओपन कर लें, उसमें आपको फिर एम एस वर्ड वाली फाइल को इंसर्ट करना है, अपलोड करना है और फिर डिजिटल सिग्नेचर उसमें इंसर्ट करना है। अन्यथा क्या होगा कि अनावश्यक ही, अब देखिए आप फिजिकल सिस्टम में भी देख लीजिए, लेखा का लेटर हम लेखा वाली फाइल में लगाते हैं, ऐसा तो है ही नहीं कि, कि स्थापना वाली फाइल में लगा दें या किसी अन्य प्रोजेक्ट की फाइल में लगा दें। तो संबंधित लेटर को आपको संबंधित फाइल में ही जब ऑफलाइन तरीके में लगाते हैं तो आपको यहाँ पर भी ऑनलाइन भी आपको ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अब डिजिटल सिग्नेचर कैसे करते हैं, कहाँ से जो है आपका ड्राफ्ट अपलोड होगा, तो आइए चलते हैं हमारे राजकाज पोर्टल पर।
राजकाज पोर्टल आपको जो है आपके एसएसओ के थ्रू खोलना है। हम कई बार एसएसओ के माध्यम से राजकाज पोर्टल को एक्सेस कर पा रहे हैं, ठीक है। राजकाज पोर्टल पर फाइल कैसे बनानी है इसके लिए हमारे आप पुराना वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। उसमें कौन किस प्रकार से आपको पुराने डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं उसके लिए भी हमने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, तो आप वहां से देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि किसी भी फाइल पे यानी कि संबंधित फाइल पे लेटर को अपलोड करना, ठीक है, और उसके बाद उस पर डिजिटल सिग्नेचर इंसर्ट करना, ठीक है। तो अब हमारी फाइलें कहाँ रहती हैं? अब हमारी फाइल जो है वो इनबॉक्स में रहेंगी। इनबॉक्स के e-file में आपको जाना है। e-file में आने के बाद अब आपको यहाँ पर देखिए काफ़ी सारी आपने फाइलें बना रखी है, तो ऐसा ना हो कि सहनवश या गलतीवश आपसे जो पहली वाली फाइल है उसी में ही आपका वो लेटर अपलोड हो जाए। मैं, मैं क्यों कह रहा हूँ पहली वाली फाइल, क्योंकि जल्दीबाजी में हम पहली वाली फाइल को ही आ, क्लिक कर दें, क्योंकि, क्योंकि देखिए हम पहली बार इस सिस्टम से रूबरू हो रहे हैं, तो जल्दीबाजी में हम पहली वाली फाइल पे ही क्लिक करके और हमें पता भी नहीं चलेगा हमने पहली वाली फाइल पे क्लिक कर दिया और जो संबंधित ऑप्शन है ड्राफ्ट वाला ऑप्शन है ड्राफ्ट में आ गए, यहाँ से अपलोड कर दिया और उसके बाद उसमें सिग्नेचर कर दिए। अरे फिर बाद में पता चला अरे कि यार ये तो फाइल तो ढूंढना था, फाइल को सही जगह सही ढूंढना था, उसमें अपलोड करना था। तो काफ़ी सारे फाइलें अब आपकी बन चुकी होंगी, कार्यालय में आपने फाइलें बना ली होंगी, ठीक है। फाइल नहीं बनाई है तो आप आराम से फाइल बनाइए, ठीक है। सही नाम दीजिए उनका, सही तरीके से फाइल को बनाइए। फाइल किस प्रकार से बनाई जाती है उसके लिए आप हमारा जो है how to create e file वो वाला वीडियो देख लीजिए, उसमें एक एक ऑप्शन को डिटेल में समझाया हुआ है, ठीक है। तो अब जैसे हमें जो लेटर बनाना है वो है हमारी इत्तेफाक से वो पहली वाली फाइल है। आप अपनी फाइल ढूंढ सकते हैं। फाइल ढूंढने के लिए मैंने बताया था, आप फाइल ढूंढने के लिए यहाँ पर जो सर्च वाला बटन दिया हुआ है यहाँ पर आप ढूंढ सकते हैं। जैसे आपको स्थापना वाली फाइल ढूंढनी है तो शॉर्ट कोड आपने जो भी दिया होगा, जो भी आपने नाम दिया होगा, एस्टेब्लिशमेंट, एस टी टी, जो भी आपने हिंदी में दिया है तो हिंदी में है ना, आप यहाँ लिखिए और उसको सर्च कर लीजिए। सर्च करने के बाद आपकी वो जो फाइल है वो सर्च होके आ जाएगी, ठीक है। लेकिन मैं जो फाइल जो मैं जिसमें मैं डिजिटल सिग्नेचर इंसर्ट करने वाला हूँ वो मेरी पहली ही फाइल है। हम पहली ही फाइल पे क्लिक करेंगे। ये मेरी पहली फाइल है। इस पहली फाइल पे मैं आपको करके बताऊंगा कि एक डॉक्यूमेंट में, किसी लेटर में, किसी ड्राफ्टिंग में डिजिटल सिग्नेचर कैसे इंसर्ट करते हैं, ठीक है। जब आप किसी फाइल को ओपन कर लेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ पर जो राइट हैंड साइड है वहाँ पे ऑप्शंस हैं, लेफ्ट हैंड साइड पे आपकी नोट शीट है। तो आपके, आपको क्या करना है, ऑप्शंस वाले साइड में आना है और ड्राफ्ट पे आना है, ठीक है। ड्राफ्ट में आने के बाद आप यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखेंगे, ठीक है। जो पहले से आपने ड्राफ्टिंग डिजिटल सिग्नेचर्स करवा रखे हैं या आपने इसमें अपलोड कर रखी हैं वो आपको टेबुलर फॉर्मेट में नीचे दिखाई जाएंगी। आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं, व्यू कर सकते हैं, ठीक है। अब इन्हें आप डिलीट नहीं कर सकते। देखिए मैंने कहा था ना डिजिटल साइन जो हो चुका है, मैं इसको मान लीजिए डिलीट करना चाहूँ, ये डिलीट, तो ये डिलीट नहीं होगा। ऑलरेडी मैसेज आ जाएगा कि can not be delete signed draft, ठीक है। आप इसको डिलीट नहीं कर सकते, ठीक है। और अब हम उसको आ, हमारा जो वर्ड का डॉक्यूमेंट तैयार कर लिया है हमने, ये हमारा वर्ड का डॉक्यूमेंट तैयार हो गया, हमारा ड्राफ्ट तैयार हो गया है, ठीक है। इसको अपलोड करेंगे तो उससे पहले हम देख लेते हैं कि और क्या इसमें ऑप्शन है। ड्राफ्ट में आना है, ड्राफ्ट में आने के बाद आपको यहाँ पर दो तरीके दिए हुए हैं आपको ड्राफ्ट तैयार करने के। एक तो है ऑनलाइन, यानी कि इनका खुद का भी एक टाइपिंग स्पेस है, आप इसे ना माने, ये नोटशीट एरिया है, यहाँ पे लेटर टाइप नहीं करना है, ये तो नोटशीट लिखने के लिए है, ठीक है। आप इस भ्रांति को अगर आपने किसी और वीडियो में इस तरह की जानकारी ली है तो आप उसको गलत माने। सही जानकारी ये है कि ये तो नोटशीट का एरिया है, ये आपका लेटर टाइप करने का एरिया नहीं है। आपको लेटर यानी कि आपका जो पत्र जिस पर डिजिटल सिग्नेचर होने हैं वो आपको इस जगह से ही अपलोड करना है। तो अपलोड करने या ड्राफ्टिंग बनाने के दो तरीके हैं, ऑनलाइन और ऑफलाइन। ऑनलाइन में इन्होंने खुद ने हमें एक टेम्पलेट दिया है, उसको हम क्लिक करेंगे फाइल कॉमन टेम्पलेट पे, ऑनलाइन पे क्लिक करके फाइल कॉमन टेम्पलेट पे क्लिक करेंगे और प्रिपेयर dfa पे क्लिक करेंगे। प्रिपेयर dfa पे क्लिक करते हैं ये आपका जो लेटर हेड होता है वो लेटर हेड आपका उस संबंधित फाइल का लेटर हेड आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है। ये आपका लेटर हेड ओपन हो गया है। अब इस लेटर हेड में जो है टाइप करने के लिए आप पहले से लिखे हुए अक्षरों को मिटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब इस लेटर हेड की एक अभी हाल फिलहाल की एक कमी यह है कि इसमें आपको हिंदी इनपुट टूल की सहायता से ही लेटर को टाइप करना होगा। ये जो इसकी फॉन्ट फैमिली है इसमें अभी हिंदी वाले जो हमारे जो कृतिदेव हुआ या डेवलेस हुआ, यो जो फॉन्ट है हमारे वो इसमें प्रोवाइड नहीं कराए गए हैं। तो आपको अगर यहाँ पे टाइप करना है तो आपको इसमें हिंदी इनपुट टूल आपके कंप्यूटर में जो है इंस्टॉल करना होगा और उसके बाद आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आ, हिंदी इनपुट टूल ये ये मैंने टाइप कर दिया, ये अभी राइट हैंड साइड में आया है, उसका कारण ये है कि इसको हम ये ये लेफ्ट में आ जाएगा, ये सेंटर में आ जाएगा, ठीक है। ये ये आपको यहाँ पे हिंदी इनपुट टूल की सहायता से आपको टाइपिंग करनी होगी, आपका ड्राफ्टिंग तैयार करनी होगी। हिंदी इनपुट टूल आपको कहाँ पे मिलेगा मैं आपको बता दूँ, Hindi input tool Rajkaj portal में ही प्रोवाइड कराया गया है। आप राजकाज पोर्टल पर क्लिक करेंगे, राजकाज पोर्टल पर ये यूटिलिटीज़ वाला जो आपका ऑप्शन है, यूटिलिटीज़ में आपको दिया हुआ है आपका ये रहा गूगल हिंदी इनपुट टूल, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं और उसके बाद आप जो है इसको आपकी कीबोर्ड से आल्ट शिफ्ट आप दबाएंगे तो एक बार में हिंदी और आल्ट शिफ्ट आप दबाएंगे तो वापस से इंग्लिश, ऐसा जो है आइदर सर वाइज इसमें ऑप्शन है। तो आप हिंदी इनपुट टूल की सहायता से आप यहाँ पे टाइप करेंगे, ठीक है। ये तो हुआ हमारा ऑनलाइन वाला इनका खुद का जो है ड्राफ्ट का मोड, ठीक है। आपको यहाँ पे ड्राफ्ट का टाइटल डालना है। ड्राफ्ट का टाइटल मैं पहले ही बता चुका हूँ कि आपको सब्जेक्ट ही लिखना है, यानी कि ये ये जो आप आदेश बना रहे हैं या जो भी आपने लेटर बनाया है तो आपको ड्राफ्ट को उसी सब्जेक्ट से सेव करना है, ताकि आप भविष्य में जब आप इसको कहीं काम में लें तो आपको आसानी से पता लग जाए कि ये ड्राफ्ट किस चीज़ का है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका इसको ऑनलाइन वाला, इसको आप सेव कर दें, क्लोज कर दें, कैंसिल कर दें, ठीक है।
क्योंकि इसमें भी कमी है, आप इसमें टाइपिंग करने के लिए आपको कृतिदेव या डेवलेस नहीं प्रोवाइड कराया गया कराया गया है। तो आप अगर पुरानी परिपाटी से ही काम लेना चाहते हैं, आप एम एस वर्ड में डॉक्यूमेंट में तैयार करना चाहते हैं और उसको अपलोड करना चाहते हैं, तो आइए इसका आप दूसरा तरीका देख लेते हैं, ऑफलाइन वाला। ये तो ऑनलाइन वाला है, आप ऑनलाइन भी काम ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको फिर हिंदी इनपुट टूल को काम लेना होगा। अब हम चलते हैं ऑफलाइन की तरफ। ऑफलाइन में क्या करना है आपको, ऑफलाइन dfa, अब अपलोड वर्ड, यानी कि आपको एक ऐसी फाइल अपलोड करनी है यहाँ पर जिसका एक्सटेंशन RTF हो, DOC हो या DOCX हो, ठीक है। यानी कि आपको PDF का कहीं भी इसमें ऑप्शन नहीं दिया है, तो आपको वर्ड की फाइल ही आपको अपलोड करनी है। उसका कारण मैं आपको बता चुका हूँ। उसका कारण ये है कि अगर आप PDF file upload करेंगे तो फिर या आपके यहाँ पर राजकाज रेफरेंस नंबर नहीं आएगा। ये मैंने आ, ये ये वाला मैंने वर्ड का डॉक्यूमेंट अपलोड किया था, इसमें राजकाज रेफरेंस नंबर आपका प्लेस हो गया है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। उन्होंने खुद ने भी कहा है कि आप वर्ड का ही फाइल अपलोड करें, पीडीएफ फाइल आपको अपलोड नहीं करनी। पीडीएफ भी ये ले लेता है लेकिन आपको नहीं करनी है। आप डॉक डी या डॉक जो आपकी फाइल है, आरटीएफ ये फाइल फॉर्मेट है आपका उसका वर्ड पेड का, ठीक है। आप एक D O C D O C X इन्होंने प्रोवाइड कराया है। और दूसरा अगर आप लेना चाहें, आप ओपन ऑफिस के थ्रू, लिब्रे ऑफिस के थ्रू काम करना चाहें तो वो नहीं लेंगे। तो आप वर्ड, साफ साफ कहा है एम एस वर्ड वाली फाइल आप बनाएं, उसमें ड्राफ्टिंग तैयार करें और यहाँ पे अपलोड करें। अपलोड करने के लिए अटैच फाइल का ऑप्शन दिया गया है, ब्राउज करें वो फाइल जो आपने तैयार कर ली है, तो जो भी जहाँ पर भी आपकी वो फाइल रखी हुई है आप उसको स्कैन करें, ठीक है। ये मैंने यहाँ से अटैच कर दिया है, ओपन कर दिया है। ओपन करने के बाद आपको अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाया जाएगा आपका वो अपलोडेड डॉक्यूमेंट। अब देखिए यहाँ पर देखिए कि जो हमने फाइल का नाम लिखा था वही दिखाया जा रहा है। अलग से तो यहाँ पर कहीं भी जो हमारा ड्राफ्ट है उसको क्या नाम देना है उसका टाइटल देने के लिए स्पेस प्रोवाइड नहीं कराया गया है, ठीक है। जैसे ही मैं इसको अभी डिजिटल सिग्नेचर साइन कर दूंगा तो ये चीज़ यहाँ पर सेट हो जाएगी। अब मान लीजिए मैं इसका नाम डॉक्यूमेंट वन रख देता या कुछ भी ऐसा नाम रख देता जो फिर हमें पता नहीं चलता, तो फिर क्या होता, जब हम इसको कहीं इस फाइल को जब भेजेंगे या कहीं मूवमेंट में लेंगे या नोटशीट में इस फाइल को हम काम में लेंगे या कभी कहीं संदर्भ के रूप में इस चीज़ को हम काम में लेना पड़ा तो फिर उसका नाम डॉक्यूमेंट वन ही दिखाई देगा। जबकि अभी वर्तमान में क्या होगा, मान लीजिए मैं इस वाली फाइल को नोटशीट में काम लेना चाहूँ तो जब मैं लिंक करूँगा इसको नोटशीट में लिंक करूँगा तो ये मेरे ड्राफ्ट में देख लीजिए। अभी देखिए यहाँ पर वही वही नाम आ रहे हैं। मान लीजिए ट्रेनिंग को डॉक्यूमेंट वन मान लेते हैं और ऑफिस ऑर्डर ये देखिए आ रहा है ना, ये क्या है, ये एम एस वर्ड की फाइल का ही नाम है। तो ये आपको ध्यान रखना है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि एम एस एम एस वर्ड की फाइल का नाम वही रखें जो आपके लेटर का सब्जेक्ट है। तो ये हमने अपलोड dfa की सहायता से हमारी जो टेबल है उसमें इंसर्ट करा लिया है, ठीक है। तो जब ये इंसर्ट होगा तो वहाँ पर dfa प्रिपेयर्ड का मैसेज आएगा, आप देख सकते हैं। जैसे ही हमने यहाँ से इसको अपलोड किया तो हमारी टेबल में इंसर्ट हो गया, ड्राफ्ट टेबल में इंसर्ट हो गया, ठीक है। और उसका जो स्टेटस क्या है वो dfa प्रिपेयर्ड। हमें इस क्या करना होगा अब इसके अब आगे, इसके आगे हमें क्या करना है, इसको हमारे ये हमने डीलिंग वाली आईडी से काम कर रहे हैं, ठीक है। अब इस पर इस पर सिग्नेचर कौन करता है, हमारे कार्यालय के जो अधिकारी महोदय हैं वो इस पर साइन करते हैं। तो आपको क्या करना है, अगर देखिए अगर आप खुद ही इसमें साइनिंग अथॉरिटी हैं तब तो आप इसको अप्रूव करके सिग्नेचर कर दीजिए, लेकिन अगर आप डीलिंग अथॉरिटी हैं तो आपको क्या करना होगा, अब इस फाइल को आपके अधिकारी महोदय को सेंड करना होगा। अब ये फाइल अधिकारी महोदय के पास जाएगी तो कैसे जाएगी, आपको क्या करना है, सेंड टू एनीवन वाला ऑप्शन काम में लेना है। सेंड टू एनीवन वाला ऑप्शन काम में लेंगे तो आपको यहाँ पे एम्प्लॉय सर्च का जो ये डायलॉग बॉक्स है ये आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। इसमें आप माई ऑफिस में आके, यानी कि क्योंकि आपका कार्यालय अधीक्षक है तो आपका माई ऑफिस में ही आपको वो जो आपके साहब हैं वो मिल जाएंगे, ठीक है। क्या करना है आपको, इन फील्ड्स को भर के आप आसानी से उस कर्मचारी को या अधिकारी महोदय को आप सर्च कर सकते हैं। सर्च हो जाने के बाद आप क्या क्या करना है, उसको ऐड करा लेना है प्रिफर्ड लिस्ट में, ठीक है। देखिए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मान लीजिए ये मेरे अधिकारी का नाम है, मैंने इसको सर्च किया, सर्च करने के बाद ये ये आ चुका है उसका नाम, टेबल है ना, राजकाज पोर्टल पे उनकी सूचना अवेलेबल है। इसको मैंने सेलेक्ट किया और क्या कर दिया, एड टू प्रीफर्ड लिस्ट पे क्लिक कर दिया। एड टू प्रीफर्ड लिस्ट पे क्लिक करने से क्या हुआ, अब आपको बार बार सर्च नहीं करना पड़ेगा, आपकी जो प्रीफर्ड लिस्ट है उसमें ही आ जाएगा। कहने का मतलब जैसे ही आप इस फाइल को, जैसे मान लीजिए आप इस फाइल को डी एफ एस साइन के लिए अपने अधिकारी को भेजना चाहते हैं, तो ये वाला एम्प्लॉय सर्च वाला डायलॉग बॉक्स खुल के आया था, तो आपको बार बार माई ऑफिस में जाके उनको सर्च नहीं करना, आपको सीधा ही यहाँ पे आना है और प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे क्लिक करते हैं ये कहाँ चला जाएगा, संबंधित अधिकारी के एस एस I D पे चला जाएगा, ठीक है। ये वो अधिकारी हैं जिनके इसमें ड्राफ्ट पे साइन होने हैं। हमने हमारी अधिकारी की आईडी जो है एस एस I D खोल के और उसमें राजकाज ई फाइल पे आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर अब वही फाइल खोलनी है जिसमें ड्राफ्ट आपने अटैच किया था, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना है, सेम वही प्रोसीजर है, ई फाइल पे आना है, फाइलें दिख जाएंगी आपको, ठीक है। अब आपने, क्योंकि अधिकारी के पास कई सारी ई फाइल्स आ सकती हैं, क्योंकि आपके, आपके ऑफिस में और भी कर्मचारी हैं, उनके पास भी ई फाइल का चार्ज होगा, अलग-अलग चार्ज में जो जो उनके पास फाइलें हों, तो आपको यही ध्यान रखना है कि वापस से जिस जो आपने फाइल भेजी वो आपको यहाँ पर ओपन करनी है, ठीक है, क्योंकि आपको ड्राफ्ट उसी में मिलेगा, ठीक है। फाइल ओपन हो गई, फाइल ओपन होने के बाद जहां से आपने ड्राफ्ट अपलोड किया था वहीं से सिग्नेचर होने हैं, तो आपको वापस से ड्राफ्ट वाले ऑप्शन पे आना है। ये देखिए यहाँ पर भी वही आ गया, यही तो आपने अपलोड किया था regarding training of Rajkaj portal, ये आपने अपलोड किया था तो ये यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। यहाँ पर भी अधिकारी महोदय के आईडी पर भी सेम वही ऑप्शन है, आप यहाँ से भी ड्राफ्ट को जो है अपलोड करा सकते हैं, प्रिपेयर कर सकते हैं। ऐसा क्यों है, क्योंकि कई कई ऑफिसों में ऐसा होता है कि एक सिंगल एम्प्लॉय होते हैं तो वही कार्यवाहक अधिकारी होते हैं, वही वहाँ पर जो है बाबू या संबंधित कर्मचारी होते हैं, ठीक है। तो अब आप हमें क्या करना है, अब इस ये हमने अपलोड करा दी, हमें इस पर क्या करना है, अब डिजिटल सिग्नेचर। तो डिजिटल सिग्नेचर तभी हो पाएगा जब ये अप्रूव होगी। देखिए अभी यहाँ पे इसका स्टेटस क्या रहा है, डी एफ ए प्रिपेयर्ड, ठीक है। क्या करेंगे, पहले इसको सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करके इसको क्या करेंगे हम पहले अप्रूव।
अप्रूव करते ही यहाँ पे इसका स्टेटस चेंज हो जाएगा। ये देखिए इसका स्टेटस चेंज हो गया है, डी एफ अप्रूव्ड हो गया है। अब हम इस पर करेंगे सिग्नेचर। सिग्नेचर करने से पहले आपको फिर वही फाइल वापस से सेलेक्ट करनी है। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, इस पर सिग्नेचर वाले बटन पर क्लिक करना है। सिग्नेचर पर क्लिक करने के पश्चात आपको जो है तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, digitally signed certificate, electronic sign certificate और upload sign document. Digital sign वाली जो डिवाइस रहती है आप उसकी सहायता से करना चाहते हैं तो आपको पहला ऑप्शन काम लेना है। आपको इलेक्ट्रॉनिक साइन इन सर्टिफिकेट यानी कि आपको जो आधार बेस्ड अगर आपको काम में लेना है तो फिर आपको दूसरा वाला ऑप्शन काम में लेना है। अगर आपके ऑफिस में आपके साहब के पास डिजिटल सिग्नेचर उन्होंने बना रखे हैं तो आप पहला वाला ऑप्शन काम में लें, अगर नहीं बना रखा है तो आप जो है आधार बेस्ड सिग्नेचर काम में लें। तो electronic signing certificate, electronic signing certificate पे आप, आपको सेलेक्ट रखना है और ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके पे क्लिक करेंगे एक ओटीपी, आधार बेस्ड ओटीपी जो है आपके अधिकारी महोदय की मोबाइल नंबर पे जाएगा, ठीक है, और आपको उसको बाद क्या कर देना है, उसको वेरीफाई कर देना है, ठीक है। तो ये हमारे पास जो है अधिकारी महोदय के आधार बेस्ड ओटीपी हमें प्राप्त हो गए हैं, ठीक है। हमने इसको वेरीफाई कर दिया है। वेरीफाई होने के बाद अब देखो जो साइन आपके जो फाइल थी उस पर पहले स्टेटस क्या था, डीएफए अप्रूव्ड, अब क्या हो गया है, डीएफए साइंड, ठीक है। अब आपको ये देखना है, इस फाइल को देखना है, आपको इसको भेजना है, डाउनलोड करना है, तो आपको क्या करना है, आपको जो इसके लास्ट में जो बटन है डाउनलोड का वहाँ पे क्लिक करना है, लेकिन उसके लिए आपको सेलेक्ट करना होगा। आप सेलेक्ट ना भी करें तो भी काम चल जाएगा। तो आप इसको क्या कर लें, डाउनलोड, ठीक है। डाउनलोड करने पे अब देखते हैं कि इसमें डिजिटल सिग्नेचर इंसर्ट हुआ नहीं हुआ, क्या हुआ देखते हैं। तो ये आपकी वो फाइल है, ये हमारा ड्राफ्ट था, इस ड्राफ्ट पे डिजिटल सिग्नेचर इंसर्ट हो चुके हैं, राजकाज का रेफरेंस नंबर आ चुका है और बारकोड इसमें आराम से इसमें इसमें स्थापित हो चुके हैं, ठीक है। तो ये अब हमारा ड्राफ्ट जो है डिजिटली साइंड हो चुका है। अब इस क्वेश्चन मार्क को आपको राइट में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए आपको जो है इसको पीडीएफ रीडर में ओपन करना होगा और ये वहाँ पे आराम से आपका क्वेश्चन मार्क की जगह राइट का निशान आ जाएगा, ठीक है। तो ये डिजिटल सिग्नेचर सक्सेसफुली इसमें इंसर्ट हुआ, राजकाज के रेफरेंस नंबर भी आ गए। क्यों? क्योंकि हमने इसमें जो है पीडीएफ फाइल ना इंसर्ट करके वर्ड की फाइल इंसर्ट करी, ठीक है। और डिजिटल सिग्नेचर बहुत ही सुंदर दिख रहे हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर नीचे किसी प्रकार की जानकारी नहीं थी, फुटर नहीं था, तो केवल जो डिजिटल सिग्नेचर की जो जानकारियाँ हैं, तीन प्रकार की जानकारियाँ हैं, वो यहाँ पर आराम से इंसर्ट हो चुकी हैं, ठीक है। तो इस प्रकार ये आपका एक डिजिटल किसी भी पत्र पर डिजिटल सिग्नेचर इंसर्ट करना कंप्लीट हो गया। इस प्रकार हम किसी भी ड्राफ्ट में डिजिटल सिग्नेचर इंसर्ट कर सकते हैं। ड्राफ्ट जो है किसी भी प्रकार का हो सकता है, आपका कोई लेटर हो सकता है, कार्यालय आदेश हो सकता है, किसी संदर्भित पत्र के जवाब में आपने कोई रिप्लाई लिखा है तो वो भी आपका जो है डिजिटल सिग्नेचर आपको यहाँ से करना है, ठीक है। डिजिटल सिग्नेचर करने के लिए आपको वर्ड की फ़ाइल यहाँ पे अपलोड करनी होगी। आपको ध्यान रखना है कि पीडीएफ की फ़ाइल ना हो, उसमें नीचे फुटर ना हो, ठीक है। आपको जो फाइल का नाम लिखना है वो सब्जेक्ट होना चाहिए, मीनिंगफुल होना चाहिए, ताकि जब आप दोबारा यहाँ से इस चीज़ को देखें, आप इन आप इन ड्राफ्ट को देखें तो फिर वो डॉक्यूमेंट वन, डॉक्यूमेंट टू या ऐसा कुछ भी अनावश्यक नाम ना हो, मीनिंगफुल नाम हो, तो आपको उसको पहचानने में सुविधा रहेगी।